Hello friends, welcome back to my YouTube channel Mama Baby Guide. Friends, आज के इस वीडियो में शेयर करेंगे बेबी का हेड डाउन पोजीशन किन अवस्थाओं में होता है और कितने वीक्स में होते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि हर प्रेग्नेंट महिला ये चाहती है कि उनकी बेबी बर्थ नॉर्मल डिलीवरी से हो, यानी कि वजाइनल डिलीवरी को ही नॉर्मल डिलीवरी कहते हैं। तो आइए जानते हैं इसके कारण क्या-क्या होते हैं, नॉर्मल डिलीवरी की कंडीशन क्या होती है, किस कंडीशन में नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, इन सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे, वीडियो में एंड तक बने रहें। सबसे पहले डिलीवरी के समय गर्भ में शिशु का हेड डाउन पोजीशन में होना जरूरी है। ऐसे बहुत सारे सवाल प्रेग्नेंट महिला के मन में आता है कि बेबी हेड डाउन पोजीशन कैसे होती है, यानी हेड डाउन पोजीशन के लिए हम क्या कर सकते हैं। वैसे में baby head down position 32 week से 34 या 36 वीक तक अपने आप यानी कि नेचुरली तरीके से हो जाता है। कभी-कभी 37 वीक में यानी कि डिलीवरी के कुछ ही दिन पहले भी होता है। यदि शिशु का सिर नीचे की तरफ होता है, यानी कि बर्थ के समय जैसे शिशु की बर्थ होती है उस तरफ शिशु का हेड रहता है, तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी नहीं होती है। जब शिशु हेड डाउन पोजीशन में होता है उस समय यानी कि गर्भवती के प्राइवेट पार्ट पर असर डालता है, प्रेशर डालता है, जिससे सर्विक्स का मुंह ओपन होने में, मुंह खुलने में मदद मिलती है और आसानी से नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। हेड डाउन पोजीशन में शिशु का सिर नीचे की तरफ यानी कि प्राइवेट पार्ट की तरफ होता है, शिशु का पीठ रीढ़ की हड्डी मां के पेट की तरफ होता है और शिशु का हाथ पैर मां के पीठ की तरफ होता है। शिशु का हेड डाउन पोजीशन में आने का समय 32 वीक से 37 वीक तक होते हैं। इसमें कभी भी शिशु अपना हेड डाउन पोजीशन कर लेता है, यानी कि हेड डाउन पोजीशन में हो जाता है। कई कई केसेस में डिलीवरी होने के 3 से 4 दिन पहले भी शिशु अपना हेड डाउन पोजीशन में करता है। आप इन कुछ तरीकों से पता कर सकते हैं कि शिशु का हेड डाउन पोजीशन हो गया है। पहला, डॉक्टर के द्वारा अल्ट्रासाउंड से आप पता कर सकते हैं। डॉक्टर आपको बताएंगे अल्ट्रासाउंड के अनुसार शिशु का पोजीशन किस तरफ है, हेड डाउन पोजीशन में है या नहीं है। दूसरा लक्षण यह संकेत होता है गर्भवती महिला के नीचे प्राइवेट पार्ट्स पे बहुत ज्यादा असर करता है, उन्हें बार-बार टॉयलेट जाने की इच्छा होती है और नीचे प्राइवेट पार्ट एरिया में टाइटनेस भी महसूस होता है। साथ ही साथ बच्चा जब हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो ऊपरी हिस्से में बच्चा पैर चलाता है, तो ये मूवमेंट से भी आप पता कर सकती हैं कि बच्चे का पैर अगर ऊपर की तरफ है, बच्चा यदि लात मारता है, आपको ऊपर की तरफ फील होता है पेट के ऊपर के हिस्से में, तो आप इससे भी समझ सकते हैं कि बेबी का हेड डाउन पोजीशन हो गया है।
आपके डॉक्टर ने पेट के अवस्था को ऊपर से चेक करके भी बता सकते हैं कि आपके बेबी का हेड डाउन पोजीशन हुआ है या नहीं। ऐसे में इस बात को लेकर बहुत सारे गर्भवती क्वेश्चन करती है कि यदि गर्भावस्था के दौरान डिलीवरी के समय तक भी शिशु अपना हेड डाउन पोजीशन न करे तो क्या करना चाहिए। ऐसे में घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है। अगर नेचुरली शिशु का हेड डाउन पोजीशन नहीं होता है तो आपको डॉक्टर से सलाह लेना है, डॉक्टर से चेकअप कराना है, डॉक्टर जैसे कहेंगे उसके अनुसार आपको डिसाइड करना है। कुछ ही केसेज में ऐसे होते हैं कि शिशु डिलीवरी के समय तक भी अपना हेड डाउन पोजीशन में नहीं आता है। बाकी 95% शिशु डिलीवरी के 34 से 36 वीक तक अपना हेड डाउन पोजीशन कर लेते हैं। I hope कि आपको ये छोटी सी वीडियो से पता चला होगा कि शिशु का हेड डाउन पोजीशन कब होता है, किस तरीके से होता है और नहीं होता है तो आपको क्या करना चाहिए। अगर वीडियो पसंद आए, आपको हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। Thank you, thanks for watching my video.